Hello friends, welcome to Manzil. आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ latest update of Canada about 2021। As we all know कि जो भी बैड एक्सपीरियंसेस हुए हैं 2020 को लेकर, किसी की बैकलॉग्स लगी हैं, किसी की रिजेक्शंस लगी हैं, रिजल्ट डिले हुए हैं, ए आई पीज़ की सेकंड स्टेज में वीज़ा आकर सेकंड स्टेज में रिफ्यूज़ हो चुका है। उसके बाद जितने भी अभी टू स्टेप से वन स्टेप करने के बाद जब ये टू वे कुरियर सिस्टम शुरू हुआ तो उसमें अलग से मनी जो इन्वॉल्व हुई थी या फिर इसमें जो प्रोसेसिंग टाइम लगा था, बहुत एक लंबे टाइम तक एक स्टूडेंट को था वेट करना पड़ा उसको अपनी ट्रैवल के लिए या फिर अपनी वीज़ा के लिए। और उनमें से ही काफ़ी लोगों को पीपीआर आए, काफ़ी लोगों को जैसे मेजर अगर मैं रेशो कहूँ, बहुत कम रेशो को जो है वीज़ास लगे और बाकियों को रिफ्यूज़ल का सामना करना पड़ा। यहाँ पे बात आती है कि क्या अब 2021 में ऐसा कोई सिनेरियो होने का सीन है या फिर ऐसी कोई डिफ़िकल्टीज अभी आएंगी या फिर जिनकी ट्रैवल नहीं हो पाए थे उनकी ट्रैवल में उतनी प्रॉब्लम आएगी जितनी 2020 में आई थी। तो यहाँ पे मैं आपको एक चीज़ बताती हूँ कि जो कनाडा का टारगेट होता है हर कंट्री के साथ कि इस कंट्री से इतना स्टूडेंट आएगा, इस कंट्री से इतना स्टूडेंट आएगा, वही जो कनाडा एक्सपेक्ट करती है इंडिया से, वो हर साल की जो अगर मैं एवरेज बताऊं तो डेढ़ से दो लाख का स्टूडेंट एक्सपेक्ट करती है कि इतनी इकॉनमी का जो बच्चा है वो कनाडा में आकर स्टडी करेगा। बट 2020 में इस टारगेट तक जो है कनाडा नहीं पहुंच सका है, या मैं कहूँ इसके आधे तक भी नहीं पहुंच सका है। तो ये जो हमें इंडिकेट करती है वो देती है हमें मोर ऑप्शंस कि 2021 में काफ़ी ऑप्शंस दिख रहे हैं कि पिछले साल का टारगेट पूरा करने के लिए इस साल वो काफ़ी वैकेंसीज निकालेंगे, काफ़ी ज़्यादा सीट जो है वो अवेलेबल करेंगे। ये भी हो सकता है कि अपनी वीज़ा प्रोसेसिंग जो है वो माइल्ड करते, थोड़ा सा रिलैक्स दे दे बच्चों को, और जो प्रोसेसिंग टाइम है उस पर जो है वो ज़्यादा काम करें क्योंकि उन्होंने अपना टारगेट जो है पूरा करना है पिछले साल का। बट ये सिर्फ एक कह सकते हैं कि इमेजिनेशन है कि हमने सिर्फ एक अज्यूम किया है कि ऐसा हो सकता है, हंड्रेड परसेंट किसी चीज़ में जो है वो प्योरिटी नहीं होती है, बट ये जो पॉसिबिलिटीज़ हैं वो बहुत ज़्यादा है। अगर मैं बात करूं कि ये नहीं हो सकता है, ये नहीं होगा, उससे ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ मुझे इस साल में दिख रही हैं। उसके अलावा अगर मैं बात करूं मेजर इनटेक को लेकर कि we all know जो मेजर इनटेक होते हैं वो जनवरी एंड सितंबर होते हैं, और जो हमारा जून जो होता है, जो ये इनटेक होता है वो बहुत ही माइल्ड इनटेक होता है जिसमें लिमिटेड इंस्टीट्यूशंस ओपन होते हैं विद लिमिटेड कोर्स के साथ, और आपको अपनी मनपसंद की प्रोविंस जो है वो आपके प्रोफाइल के बेसिस पे और लक के बेसिस पे मिलता है। क्योंकि क्या होता है कि ऐसा नहीं होता कि हर साल अगर ये कैंपस खुल रहा है पिछले सालों में जुलाई में और जून में सॉरी, तो इस बार भी जून में वो खोलेगा, ऐसा नहीं होता। ये प्रोबेबिलिटी पे डिपेंड करता है यूनिवर्सिटीज़ एंड कॉलेजेस की नीड पर कि उनको अपनी प्रोफिशिएंसी बढ़ाने के लिए कितना स्टूडेंट उनको चाहिए।
सो, अगर आप जो है अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके लिए ग्रेट टाइम है अभी। क्यों? क्योंकि सितंबर इनटेक का भी जो है खुल चुका है। ये बड़ा अजीब बात है कि अगर आपने सितंबर इनटेक के लिए लेना है वो अभी से अप्लाई करना है, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट ऐसा कर रहे हैं। इसका रीज़न ये है, सबसे पहले रीज़न ये है कि बहुत सारे बच्चों ने जो जनवरी इनटेक वाले बच्चे थे उन्होंने मार्च इनटेक में, सॉरी जून इनटेक में जो है वो डेफर किया है। एंड जो जून इनटेक है वो प्री ऑक्यूपाइड है और जो लिमिटेड सीट्स हैं वो उनको मिलेंगी ऑब्वियसली अगर जिसकी प्रोफाइल जो है बहुत अच्छी है, जिसे हम क्रीम स्टूडेंट कहते हैं। तो अगर आप सोच रहे हैं कि आप जो है मार्च के लिए अप्लाई करेंगे और आपको ये भी मालूम है कि आपकी जो प्रोफाइल इतनी वेल गुड नहीं है कि एक में 5.5 है या कईयों के दो में 5.5 है, तो उसको हम जून के लिए अप्लाई कर देंगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा, आपका वीज़ा आ जाएगा। इसकी प्रोबेबिलिटी मैं आपको पहले ही क्लियर कर देती हूँ कि अगर मैं पहले ईयर्स की बात करूँ तो ये पॉसिबिलिटीज़ होती थी ऑफकोर्स, पर इस साल की पॉसिबिलिटी बहुत कम है कि इस प्रोफाइल को जो है जून इनटेक के लिए एडमिशन्स मिल जाएंगी, क्योंकि जून इनटेक ने पहले ही जो डेफरमेंट वाले स्टूडेंट्स थे वो जो है ऑक्यूपाइड कर चुके हैं और जो क्रीम स्टूडेंट थे वो जून इनटेक के लिए ऑब्वियसली जाएंगे, वो अपना टाइम जो है लैप इंक्रीज नहीं करेंगे। उसके अलावा अगर सितंबर इनटेक की बात करूं तो अगर आपने सितंबर इनटेक के लिए अप्लाई करना है तो आप अभी से अप्लाई कर सकते हो। इसके दो रीज़न हैं। सबसे पहला रीज़न ये है कि जिनकी वीक प्रोफाइल है अगर वो पहले अप्लाई करते हैं तो ये बात होती है कि वो तो फर्स्ट कम फर्स्ट गिव वाला हो जाता है कि यूनिवर्सिटी कहती है कि अच्छा ये है तो वो दे देते हैं, क्योंकि आप अगले से अगले इनटेक की बात कर रहे हैं। और दूसरी, क्योंकि जैसे अब प्रोसेसिंग टाइम में इतना लग रहा है क्योंकि एम्बेसी में वर्किंग जो लेवल बहुत हाई हो चुका है और सारी प्रोफाइल्स एक साथ में लग रही हैं, तो जो है बहुत स्लो स्लो प्रोसेस चल रहा है। तो अगर आपने उसके लिए अप्लाई करना है तो आप अभी से करोगे तो जाकर जो है आप मिड ऑफ द ईयर में आपको मिलेगा आपका वीज़ा, वो भी हम कह सकते हैं, क्योंकि इतने स्लो प्रोसेसिंग हो रही है कि अगर आप ऑन द स्पॉट लगाने की सोच रहे हो तो वो आपको डिफ़िकल्टीज जो है क्रिएट करेगा। सो मेजर जो मैंने आपको अपडेट ये देना था कि 2021 में 2020 से ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिलेगी आपको अपना वीज़ा लेने के लिए, चाहे वो कनाडा गवर्नमेंट से हो या फिर यूनिवर्सिटीज़ वाइस वर्सा कॉलेजेस से हो। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप नीचे दिए गए नंबर पे कांटेक्ट भी कर सकते हैं या फिर हमारा staff nine to five working hours के लिए अवेलेबल होता है। आप गिवन नंबर पे कॉल करके अपनी सारी क्वायरीज एंड क्वेश्चन क्लियर भी कर सकते हैं। Thank you guys.